श्री बल्वान पुनिया सबापती जी दोनों दल बड़ी डिंगें हाक रहे हैं नजारा कुछ अलग है मैं राजेपाल जी के अभी भासन पर कई मुद्दों पर मैं आपका ध्यान आकरसित करना चाहूंगा हसल बिमा को सिर्फ दो सब्दों में इस वासन में सल्टा दिया हजारों करोड रुपए बिमा कंपनिया हमारे से प्रीमियम ले जाती और कलेम सिर्फ वहां मिलता है जहां लोग लड़ते उसके अलावा कहीं बिमा कंपनी कलेम नहीं देती हम चाहते थे सरकार से कि सरकार इस मुद्दे पर गंभीरता से ऐसी टासक त्यार करे जिसे किशान को पता चले कि परीमियम कैसे कटता है परीमियम कटने का टाइम क्या है और उसकी फसल क्या रहेगी किसी किसान ने चार साल पहले केसी सी बना ली और वो केसी सी का परीमियम चार साल बाद उसी फसल का कटे जो फसल उसके खेत में है नहीं उससे परीमियम 388 रुपए परती एक टेर ले ले लेकिन कपाश उसके खेत में नहीं परीमियम उससे काट लिया बिमा कंपनी दुगी न लाइन में अभी वाशन में शल्टा दिया इस बात को मैं ध्याना करशित करना चाहूंगा आपको कि हम फसल बीमा पर बहुत शीरियस होने चाहिए राजस्थान के लोग और सरकार क्योंकि हमारे यहां कुद्रत पर ज्यादा जिम्मेदारी रहती है बर्शात करने की हमारा इल हालांकि चूरू और हन्मानगड में खास करके भादरा नोर और पल्लू में चूरू में तारा नगर और राजगड जो चूरू के माननिये पुरो मंत्री जी चले गए मैं उनको याद दिलाता कि कैसे लोग तिन-तिन महीने शड़कों पर पड़े रहकर के बिमा लेते थे आ इतना बड़ा ताला पता नहीं कहां से लेके आए कहां से आयात किया था वो ताला वो ताला तीन साल पहले लगा दिया किसलिए लगा दिया कि दो मील और उनको एड़जेस्ट रखना था सबसे बड़िया धागा स्पीनिंग मील हन्मानगड का था उसमें तेरा सो करमचारी के आज भी दरदर की ठोकर खा रहे हैं मैं आपका ध्यान आकर्षन करना चाहूंगा कि उन करमचारियों को वापिस उसी मील में ले जाओ वहां भूद बढ़िया क्वाल्टी की कपाश होती है वहां धागा पैदा करवाओ और हिंदुस्तान से बार भी वो धागा एक्सपोर्ट कर सकते हैं आप बहुत बढ़िया क्वाल्टी रहती है अनमान गर्जिले की कपाश और नर्मा की हमारे शेतर में शिंचाई पानी अगर बात करें हम पूरे राजस्थान की 8.60 में पानी हमारे पास है आज तक 0.60 पानी हम ले नहीं पाए है शिंचाई के मसले पर फिर अभी वाशन में चूक गए ये का गया है कि जो पानी है उपलब उससे और ज़्यादा छेतर को नवाचार करके फिर उसमें बून्द बून्द सिस्टम से पानी देंगे ऐसे लग रहा है जैसे है कोई पार्टी कोंफरेंस में एक आगस देते हैं पार्टी के लोगों का हुसला बढ़ाने के लिए पार्टी कोंफरेंस में मैं बहुत बार देखता हूं दस्तावेज आता जिसे सारे लोगों में जोस आ जाए किसाब आभारी पार्टी बहुत तेजी से आगे बढ़ रही है आपने सिंचाई के मसले पर गंगा नगार, हनमानगर, भीकानेर, जरसल मेर और खाश करके वाया पंजाब जो पानी आ रहा है उस पानी की चर्चा नहीं की जो 0.60 अभी अमें मिला नहीं है आपने चर्चा नहीं की वाया हरियाना जो हमें पानी मिल रहा वो आज तक 0.17 अमें पानी नहीं मिल रहा उसके बारे में इसमें कोई चर्चा नहीं है मैं आपके मादेम से कहना चाहता हूं सरकार को कि आप 0.17 अमें जो की भादरा नोर का इसा है जिसमें राजगड के भी 12 गाउं हैं सादुलपूर तैशील के आप हमारे इलाके का पूरा पानी दिलवाने के लिए तैयारी कीजिए और जो 0.60 अभी पंजाब और हरियाना हमें पानी नहीं दे रहा वो पूरा पानी लेने के लिए शरकार एक्षन पलान बनाए और भजट के समय ये व्यवस्था लेकर के आए कि हम इतने दिनों में भचा वा पानी हम ले लेंगे और जो इलाका आपने पहले कमांड किया था बीजेपी और कांग्रेस दोनों के शासन में उसमें अभी तक खाड़े नहीं बने पिछले 5 साल में तो पता नहीं किस बात की न लेके गए थे यहां से नोरभादरा से सारे दबतर उठाकर के करणपुर और सूर्टर लेके गए थे वहां की रिपोर्टें कोई अच्छी नहीं कि वहां कोई ज्यादा खाड़े उन्होंने बनाए हो शिश्टम को तोड़ने का सिंचाई मैक में को तोड़ने का पूरा काम किया उससे पहले ठीक ही है इधर वाले भी नहीं सभापती जी इन्होंने 1998 में में जब सरकार बढ़ी संग 2000 में नेरों में निजी करण की व्यवस्ता लेके आए यानि किशान नेर चलाएगा सरकार नहीं चलाएगी सरकार तो सिरफ उसका राज सुए लेगी हमारी मांग यह रहती है कि सरकार निजी नेरी तंतर में निजी करण को बंद करे और सरकारी करमचारी न्युक्त करे मैट बैलदार एईन जईयन लगाए यह बार बार मांग रहती है यह कोंग्रेस के जमाने में भी मांग रही है यह बीजेपी के जमाने में भी मांग रही है इसलिए मैं 2012 में जिसने कर्शी के लिए पैशे भर दिये उसके कनेक्शन कर देंगे हम जमाने से कितना देर चल रहे हैं 18 बीट गई 19 चल रहा हम अभी 12 वाले के कनेक्शन कर रहे हैं वो किसान जो 6 साल से इंतजार कर रहा है कनेक्शन का और इनके जमाने में तो साब एक बहुत बड़ा गड़बड रहा है डानियों में कनेक्शन के लिए इंतजार करते रहे हैं बहुत योजनाओं का नाम बदला था दीन दयाल योजना बार बार चक्कर काट काट के लोगों के पैर गस्पे दीन दयाल उपादा योजना में हमार कंचला किरवान पून या विधायक नहीं होता विधायक भीजैपी का क्या बात कर रहे हो कनेक्सन मिए अफिच मा मत बोलो साब यहां विद्य इसमट मिंट ओन ah eating मैं तो है वह बात बताऊंगा आप अगिर लीकिवagtें सभाती जी गरेलू पिजली की दुरों में बे इंत्यावर्दी तीन दफा की पिसली सरकार में, मैं ध्यान आक्रशन करना चाहूँगा नई सरकार का, आप भी ऐसे ही करेंगे, जनता भोत बारी प्रेसान, दो बलब अगर कोई धर में लगा ले, दो बलब, डेडडड़ दो अच्छार उपए भी लाता, सताई शुलक के अभी बासन में नहीं है, जो राजस थाम के करोड़ों लोग इंतजार कर रहे थे इस बात की, इस बात का इंतजार कर रहे थे लोग, कि जो सकूल पिछली सरकार ने बीज़ार बंद किये, वो सकूल कैशे खुलेंगे, उन सकूलों को कैशे खुला जाएगा, इसमें जिकर जरूर किया, कि सकूल जो बंद पड़ेंगे, उनकी समिक्षा की जाएगी, लेकि चुनाव में बासन तो ये हुआ करते थे, जो पार्टी सरकार में आई, कि बंद किये हुए सारे सकूल खुलेंगे, अब वोई सब्द आपने इस्तेमाल कर लिए, कि सकूलों की समिक्षा कर करोगे, एक लाइन से जिन्होंने सकूल बंद किये थे, दूसरी लाइन से तुम सकूल बापिस खुलो, ऐसी हमारी मांग, हम भी लोगों से कह के आएं, कि सकूल खोल खुल वाके रहेंगे, है हजारों, हमारे करमचारियों की, पुरानी पैंसन स्कीम, जो 2004 में आई थी, रा सो रुपए, सोड़ा सो रुपए पैंसन मिलेगा, आज पुरे राजस्तान में महाओल है, OPS के पक्ष में, पुरानी ओल्ड पैंसन स्कीम के पक्ष में, मैं राज एपाल जी के भाशन में, इस चीज को नदार्द पा रहा हूं, और हमारी मांग भी रहेगी, कि आप पुरा पैंसन के पक्ष में, इसलिए सरकार पुराने पैंसन पर विचार करेगी, रिश्को लागू करेगी, आपने, जो पिछली सरकार ने, रासन कार्ड में लोगों के नाम अठाये थे, भामाशा से, और खादे सुरुक्षा से, इस सरकार ने ये तो कहा, कि नाम जोडेंगे, ल लगू और शिमानत की जो सर्त लगाई थी, जिस सर्त की वज़े से, लोग खादे सुरुक्षा में जुडने से वंसित हो गए, लोग बिमारी का इलाज नहीं करवा पा रहे हैं, दरदर की ठोकर खा रहे हैं, एसमस और बिकानेर के पी बियम होस्पिटलों में जाते हैं, ल लेकिन सबद ये लिए गए हैं, कि इसको कैसे अटाएंगे, और लोगों को खादे सुरुक्षा में बापिस कैसे जोड़ेंगे, ये राजिया पाल जी के भाशन में, ये बात सपस्ट नहीं है, सरकार को इस बात का सपस्ट करना चाहिए था, बिजली की दरों के बारे में स बहुत जादा किशान ने बूंद बूंद कनेक्शन की, उनका क्या रहेगा, इस बात का कोई जीकर नहीं किया, राजस्तान के दूसरे हिसे में बूंद बूंद में क्या रहेगा, इस बात का इस अभी भाशन में, कोई जीकर नहीं किया है, जो कि करना चाहिए था, उन किश जली सरकार ने एक ट्राई की थी कि दाम बढ़ा के देखते हैं किशान जब अहकिल भारत के किशान सवा के नेतरतों में और दूसरे संग्षनों के नेतरतों में जब आजारू किशान सड़कों पर उतर गए तो इनको फैसला तो वापिस लेना पड़ा पर बूंद बूंद के किशान का फैसा करना ये भूल गए थे मैं सदन का और सभापती जी का ध्याना करशित करना चाहूंगा कि परदेश में भूश रही बीमारियां जैसे कैंसर हमारे इलाके में पंजाब के जरिए हर्याना के रस्ते जिस तरीके से कैंसर एक महमारी के रूप में पैदा हो रही गंगानेगर और मानगड में ऐसा कोई इंस्ट्यूट नहीं है जा हम उस बिमारी की जांच करवा पाएं उस बिमारी को चेक करवा पाएं बिकानेर और जैपुर के लिए लोग बशों में और गाडियों में भर भर के आते हैं इसलिए सरकार को इस गंबीरता के साथ जो नई बिमारी आलाके में घुझ रही है राजस्तान में घुझ रही है इस पर गंबीरता से विचार करना चाहिए था ये भी इस में कोई कंसेप्ट सामिल नहीं किया गया है इस बात के लिए भी हम सदन का ध्याना करशित करवाना चाहेंगे कि आप इसको सामिल करो परदेश को ए अशिली दुवाईयां खा रहा है सरकार को उस नोजवान की चिंता हभी वाशन में कहीं नजर नहीं आई ये हभी वाशन पांक साल की सरकार का रोड मैप दिखना चाहिए था इस लिए इस चीज को भी सामिल करते वे नशे के खिलाब भी बहुत घंबीरता से सरकार एक्शन ले और एक चीज लास्ट जो मेरी रेगली मैं कहना चाहता हूं कि पूरे पास साल में जो अधिकारी करद थे जिलों में जमे बैठे थे ठानों में जमे बैठे थे आज भी वो जम के जंता को लूटने का नाकाम कोशिश कर रहे हैं मैं सरकार का ध्यान आकरशित करना चाहू आरे हैं उन लोगों की जांच की जाए उन मंत्री मंत्री तो अपने आप ही आगे कमिशन तो उपर तक पूस्ता था इसलिए सभापती मोदे राजस्थान में एक बढ़िया नाम दे देने से सरकार नहीं बनती साब न्याय सिरभ होना नहीं चाहिए न्याय होता हुआ परती की तोड़ा चाहिए यह न्याय का संद्रव है आपने मुझे समय दिया आपने मार्क्ष्वादी कमनुष्ट पार्टी को समय दिया आपका भूत भूत धनेवाद शुक्री श्री जगदीश जाए